A Baker from Goa by Lucio Rodrigues. हमारे बुजुर्गों को अक्सर उन अच्छे पुराने पुर्तगाली दिनों, पुर्तगाली और उनकी प्रसिद्ध रोटियों के बारे में उदासीन याद दिलाया जाता है। रोटियां खाने वाले भले ही गायब हो गए हों, लेकिन निर्माता अभी भी है। हमारे पास अभी भी मिक्सर, मोल्डर और रोटियां सेंकने वाले लोग हैं। उन सदियों पुरानी समय समय पर भट्टियां मौजूद हैं। भट्टियों में लगी आग अभी तक नहीं बुझी है। पारंपरिक Baker के बांस के थन और झंझनाहट सुबह उनके आगमन को याद करते हुए अभी भी कुछ स्थानों पर सुना जा सकता है। हो सकता है कि पिता जीवित न हो, लेकिन बेटा अभी भी परिवार के पेशे में आता है। ये Baker आज भी Goa में पैडर के रूप में जाने जाते हैं। Goa में हमारे बचपन के दौरान Baker हमारे दोस्त, साथी और मार्गदर्शक हुआ करते थे। वह दिन में कम से कम दो बार आते थे। एक बार जब वह अपने बेचने के दौर पर सुबह निकला और फिर से जब वह अपनी विशाल टोकरी खाली करके वापस लौटा। उसके बांस की गड़गड़ाहट ने हमें नींद से जगा दिया और हम उससे मिलने और उसका अभिवादन करने के लिए दौड़े। ऐसा क्यों था? क्या यह रोटी के प्यार के लिए था? हरगिज नहीं। रोटियां किसी पास की न्याबास्तीन ने खरीदी थीं, जो घर की नौकरानी थी। हम उन रोटी चूड़ियों के लिए तरस रहे थे जिन्हें हमने सावधानी से चुना। कभी कभी यह स्पेशल मेक की मीठी रोटी होती थी। Baker ने अपने विशेष रूप से बनाए गए बांस के कर्मचारियों की जे झंग झंग ध्वनि के साथ दृश्य पर अपनी संगीत प्रविष्टि दी। एक हाथ ने उसके सिर पर टोकरी का समर्थन किया और दूसरे ने बांस को जमीन पर पटक दिया। वह घर की महिला को सुप्रभात के साथ शुभकामनाएं देता और फिर अपनी टोकरी खड़ी बांस पर रख देता। हम बच्चों को एक हल्की फटकार के साथ एक तरफ धकेला जाएगा और रोटियां नौकर को दी जाएंगी, लेकिन हम हार नहीं मानेंगे। हम किसी बेंच या पैरापेट पर चढ़ जाते और किसी तरह टोकरी में झांक लेते। मैं अभी भी उन रोटियों की विशिष्ट खुशबू को याद कर सकता हूँ। बड़ों के लिए रोटियाँ और बच्चों के लिए चूड़ियाँ। तब हमने अपने दांतों को ब्रश करने या अपने मुंह को ठीक से धोने की भी परवाह नहीं की। और हम क्यों करें? टूथब्रश के लिए आम पत्ता लूटने की परेशानी कौन उठाएगा? और यह क्यों आवश्यक था? बाघ ने अपने दांत कभी नहीं धोए। गर्म चाय इतनी अच्छी तरह से सब कुछ धोने और साफ कर सकती है। आखिर शादी के तोहफे को मीठी रोटी के बिना अर्थहीन माना जाता है।
जैसे कि एक पार्टी के रूप में, या एक दावत रोटी के बिना अपना आकर्षण खो देती है। यह बताने के लिए पर्याप्त नहीं है कि एक गांव के लिए एक Baker कितना महत्वपूर्ण हो सकता है। घर की महिला को अपनी बेटी की सगाई के अवसर पर सैंडविच तैयार करना चाहिए। केक और बोलिंग हास क्रिसमस के साथ साथ अन्य त्योहारों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इस प्रकार गांव में Baker की भट्टी की उपस्थिति नितांत आवश्यक है। उन दिनों के Baker या ब्रेड विक्रेता के पास एक अजीबोगरीब पोशाक थी जिसे कबाई के नाम से जाना जाता था। यह एक एकल पीठ लंबी फ्रॉक थी जो घुटनों तक पहुंचती थी। बचपन में हमने बेकरों को शर्ट और ट्राउजर पहने देखा, जो फुल लेंथ वाले और आधे से ज्यादा लंबे पैंट से कम थे। आज भी जो कोई भी हाफ पैंट पहनता है, जो घुटनों के ठीक नीचे पहुंचता है, टिप्पणी को आमंत्रित करता है कि वह एक पैडर की तरह तैयार है। Baker ने आमतौर पर महीने के अंत में अपने बिल जमा किए। पेंसिल में कुछ दीवार पर मासिक खाते दर्ज किए जाते थे। बेकिंग वास्तव में पुराने दिनों में एक लाभदायक पेशा था। Baker और उसका परिवार कभी भूखा नहीं रहा। वह, उसका परिवार और उसके सेवक हमेशा खुश और समृद्ध दिखते थे। उनका मोटा शरीर इस बात का खुला प्रमाण था। आज भी कटहल जैसी शारीरिक बनावट वाले किसी भी व्यक्ति की तुलना Baker से आसानी से की जाती है। पाठ का अंत। धन्यवाद।